जॉइंट ड्राफ्टिंग कमिटी एस प्रिपाइड दी लोकपाल बील, सेंक्षन बाई दी केबिनेट, इटले के केंद्र सरकार नी केबिनेट मिनिस्ट्री जे जत्व तो केबिनेट जे छे, एना द्वारा आ बील ने अत्वा ड्राफ्ट ने मंजूरी मडी छे, और ए हवे मंजूरी माटे, विल बी प्रेजेंडेट टो दी पार्लामेंट, डुरिंग दी मॉन्सुन सेसन, एटले के, वर्सादी सत्र दर्भ्यान, एने चर्चाने मंजूरी माटे रजू करवा माऊशे, तो आ बील, आजे ज रजू थाई रही हुचे, आप सव जानों छो, के बील केटलाक बुद्धाओ माटे, बै पक्षकारों वच्चे सतत खेंचतान चाली रही छे, औने वैचारिक द्रस्टी, बै अलग अलग द्रस्टी कोण साथे, आ एक आखु बील, आगण प्रोसेस मां जही रही हुचे, एमा बड़ा प्रदाननों समावेश करवो के नहीं, लो सजापन करवानी, तो आँ बड़ा एक डिस्पीट वाडा मुद्धाओ छे, अने एना कारणे आखा राष्ट्र नी अंदर एना अंगे एक उग्र चर्चाओ चाली रही छे, औने आखु राष्ट्र बै भाग मा भेचाई गेऊ छे, एक सरकार साथे जूडाएला अख्यात एवा वक्कीलों नी टीम पण एमनी साथे जूडाएली छे, तो एक आ रिते पण आ कारिय आजे थाई रही छे, दिस सेंट्रल गवर्मेंट ऐस गेऊ धी ग्रीन सिग्नल फर फर्स फेज अब दी कॉन्ट्रो वल्सियर जैतापूर नीउक्लियर प्रावर पावर इन महरास्ट्रा, महरास्ट्रा नी अंदर लांबा समय थी जैतापूर नाम ना विस्तार नी अंदर नुक्लियर पावर प्लांट शरू करवा माटे जे अउड़ाव अती, ए अउड़ाव माधी अवे केंद्र सरकारे एना फर्स फेज ने अमल करवा माटे ग्रीन सिग्नल आप यू छे तो एक मेजर चेंग छे ने फाइनली आजनू छेली बात, दि फुल प्लानिंग कमिशन मीटिंग, चैर बाई दी प्राम मिनिस्टर, Dr. Manmohan Singh, agreed to work towards a growth target of 9 to 8.5% for the 12th 5-year plan, बार्मी पंच वर्सिय यूजिना दर्म्यान, आपडू आयो जन छे के आपडे GDP ग्र रास्ट्रिय पैदास, अथो आपडू जे रास्ट्रिय कूल उत्पादन छे, एनी अंदर आपडे 58 टका थी 9 टकाना दरे आपडे growth rate प्राप्त करिये, ए प्रकार नू आपडे बार्मी पंच वर्सिय यूजिना दर्भ्यान प्लानिंग करिया, आयो जन करिया नानो अमल कर दिये, एवू फुल प्लानिंग कमिशन द्वारा स्विकारवा मा आयो जे, मित्रो आजनो समय आपड़ो यहां पूरो धाई छे, अगेइन आज स्लोट पर आज टाई में आपडे नेक्स्ट वीक मां मड़ीशू, अने तिया वरे पन किटलाक आवाज अगत्यना बनावनी चर्चा करीशू, अने तियार पछी आपड़े अलग अलग प्रकारना सब्जेक के टॉपिक रिलेटेड धना ना अब्जेक्टिव क्वेस्चन्स थी, के वीरते सरण ताथी एनू सॉल्यूशन करीश अकाई, एनि आपड़े विगते चर्चा करीशू, थेंक्यू